Hello student, welcome to your channel Shipra Mishra. Today we'll get start chapter 8 exercise 8.1 question number 9. If you guys have not to seen Niptara and Nichod classes, then please go and watch very important video that for you. आप लोग निपटारा और निचोड़ क्लास अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ वो बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है, आप लोग उसको जा करके देखिए। ओके, तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पर डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, आपको ये ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। कौन सा triangle? A B C, right angle at B. जो उसका 90 डिग्री एंगल होगा वो बी पर होगा। If tan A equal to one by root में three, find the value of sine A cos C plus cos A sine C. Second है cos A cos C minus sine A sine C. अब इसको हम लोग फाइंड कैसे करेंगे, तो पहले हम लोग करेंगे क्या, फिगर बनाएंगे। इस सब में पहले हम लोग फिगर बनाएंगे तभी समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। फिगर बनाने से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। अब यहाँ पे आपका फेमस फार्मूला क्या है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, थोड़ा आप लोग बोलिए, हाँ ठीक है, तो आप लोग को याद है। अब हम यहाँ पे बोलेंगे क्या, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। और जो लोग नए हैं उनको तो नहीं पता होगा, बट आप लोग जाके वीडियो देख लीजिए, वहां पे प्ले लिस्ट में है सब, है ना, तो आप लोग वहां पे जाके ये सब वीडियो देख लीजिए अगर आप नए हो। और पुराने लोग तो पता ही है ये सब क्या है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, ये आपका फेमस फार्मूला है। इस फार्मूले पर अब यहाँ पे देखा जाए P by S, P by S क्या होता है, साइन होता है, साइन थीटा। और बी बाई एच क्या होता है आपका, कॉस थीटा होता है। पी बाई बी क्या होता है, वो टैन थीटा होता है। इधर से इधर से जस्ट अपोजिट, साइन का अपोजिट कॉसेक, कॉस थीटा का opposite sec theta, tan theta का अपोजिट कॉट थीटा। इधर से अपोजिट हो जाएगा, means B by P cot theta, H by B sec theta, cosec H by P. Clear. अब यहाँ पे आपको दिया क्या है, tan A, tan A equal to one by root में थ्री दिया है, तो यहाँ पे टैन थीटा के वैल्यू क्या होता है, P by B, means perpendicular by base होता है। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, वन बाई रूट में थ्री, है ना। अब यहाँ पे टैन थीटा, थीटा नहीं है, यहाँ पे क्या है, ए है, तो यहाँ पे हम लोग थीटा के प्लेस पर ए कर लेते हैं, टैन ए कर लेंगे।
अब यहाँ पे बोला है ये आपका बी होना चाहिए, 90 डिग्री है, और ये आपका रहेगा क्या सी, और ये आपका रहेगा क्या ए। ओके, अब ये जब ए है, ये आपका थीटा हो गया, ये जब थीटा हो गया, थीटा के जब सामने आपका क्या होगा परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है 1, ये आपका परपेंडिकुलर है। और थीटा से जो सटा हुआ होता है वो क्या होता है बेस होता है, बेस आपका रूट में 3 आ गया, ये आपका क्या हो गया बेस। अब ये आपका क्या होगा हाइपोटेनस। क्लियर, ये आपका हाइपोटेनियस है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है। अब आपको निकालना क्या है साइन सी। जब आपको साइन सी निकालेंगे, साइन सी भी निकालना, लेकिन यहाँ पे क्या है साइन ए है। जब हम लोग को पहले साइन ए निकालेंगे, कॉस ए निकालेंगे यहाँ से ना, तो पहले कैसे निकालेंगे हम लोग को यहाँ पर ये हाइपोटेनस पता नहीं है, तो पहले हम लोग यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। क्या है A C square equal to A B square plus B C square, ये हम लोग फार्मूला यहाँ पे यूज करके ए सी की वैल्यू निकालेंगे। उसके बाद साइन ए और कॉस ए की वैल्यू निकालेंगे। फिर हम लोग थीटा इसको मानेंगे, किसको, सी को। तो पहले इतना हम लोग देख लेते, नहीं तो आप लोग हो जाएंगे कंफ्यूज। ओके, अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं क्या पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे यहाँ पे। तो पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे यूज करेंगे तो उसका फार्मूला क्या होता है, A C square equal to A B square plus B C square. Clear. अब यहाँ पे A C equal to root में A B square plus B C square, यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं use by Pythagoras theorem, use used by Pythagoras theorem. अब यहाँ से हम लोग फटाफट फिगर देखेंगे। फिगर में क्या क्या वैल्यू दी हुई है, ए बी की वैल्यू क्या दी हुई है, अंडर रूट में थ्री, रूट में थ्री का स्क्वायर हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग ए सी निकालेंगे। ओके, तो रूट में थ्री है, जब रूट में थ्री इंटू रूट में थ्री का स्क्वायर करते हैं तो क्या आता है, थ्री आता है। तो यहाँ पे हम लोग थ्री लिख सकते हैं, यहाँ पे वन है तो वन का स्क्वायर करेंगे वन आएगा, it's okay. यहाँ पे वन आ गया। अब रूट में फोर आया तो रूट में जब फोर आता है तो हम बाहर निकल के क्या आता है, टू आता है, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। यहाँ से आपका एसी जो है टू निकला, मीन्स ये जो हाइपोटेनस है आपका टू आ गया। क्लियर। अब यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं, साइन ए निकाल सकते हैं। क्यों, क्योंकि आपका ए जो है एंगल है, तो एंगल आपका ए है, मीन्स थीटा आपका ए है अभी, तो आप यहाँ से साइन ए और कॉस ए निकाल सकते हैं। फिर जब हम लोग थीटा इसको मानेंगे एंगल सी को, तब हम लोग साइन सी और कॉस सी निकाल लेंगे।
साइन ए, साइन ए क्या होता है? पंडित भद्री प्रसाद हर हर भोले फार्मूला है। तो P by H means perpendicular by hypotenuse, perpendicular by hypotenuse, यहाँ पे क्या है? परपेंडिकुलर यहाँ पे वन है, हाइपोटेनस क्या है? टू है। मीन्स साइन ए जो है वो आपका क्या निकल के आया? One by two. Clear. अब आपका कॉस सी निकालना है, क्या निकालना है? कॉस यहाँ पे निकाल लेते हैं हम लोग, सॉरी कॉस ए निकालेंगे पहले, फिर कॉस सी निकालेंगे। कॉस ए हम लोग कैसे निकालेंगे? अब बी बाई एच होता है, मीन्स बेस बाई हाइपोटेनस होता है। क्लियर। वहां से ये जो फार्मूला आपका है ये किसका है? कॉस थीटा का है। मीन्स बी बाई एच जो है आपका कॉस थीटा हो गया। तो cos theta equal to B by means base by hypotenuse. तो बेस आपका क्या है? रूट में थ्री, हाइपोटेनस क्या है? टू है। ये क्या आया? कॉस ए की वैल्यू आ गई। क्लियर। अब हम लोग नया फिगर बनाएंगे, वहां पे आपको ये जो एंगल है इसको थीटा मानेंगे, नहीं तो यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। क्लियर। यहाँ पे ये सी जो है ये आपका थीटा होगा। जब थीटा रहता है, थीटा से जो सटा है ये आपका बेस हो गया, और ये थीटा के जस्ट सामने क्या हो जाएगा आपका? परपेंडिकुलर हो जाएगा, और ये क्या होगा आपका? हाइपोटेनस। क्लियर। अब यहाँ से आपको निकालना क्या है? साइन सी निकालना है, और क्या निकालना है? कॉस सी निकालना है। तो साइन सी पहले हम लोग निकाल लेते हैं। कैसे? पंडित भद्री प्रसाद हर हर भोला, हर हर बोले, है ना, या हर हर बोला बोल लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अच्छे से हम लोग बोलेंगे पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। क्लियर। ये जो फार्मूला है मोस्ट इम्पोर्टेंट फार्मूला है, आप लोग को जैसा भी याद हो वैसे आप लोग इसको याद कर लेंगे। जो हम बताए हैं अगर इससे याद करेंगे आसानी से याद हो जाएगा, लेकिन आप लोग अपना भी ट्रिक तो बना सकते हैं ना, जिससे याद हो जाए, बस आपको याद करना है। क्लियर। अब हम लोग निकालेंगे क्या? Sine C. साइन सी क्या है भैया? यहाँ पे थोड़ा देखा जाए, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस होता है साइन सी, है ना। अब आप क्या करेंगे, परपेंडिकुलर यहाँ पे क्या है भाई? रूट में थ्री है, तो रूट में थ्री, और हाइपोटेनस क्या है? टू है। आपका क्या आ गया? साइन सी आ गया। अब आपको चाहिए क्या? कॉस सी चाहिए। Cos C means base by hypotenuse. Base by hypotenuse. Okay, अब यहाँ पे cos C equal to base क्या है आपका वन है और हाइपोटेनस क्या है टू है। मीन्स हम यहाँ पे कह सकते हैं जो वहाँ पे साइन ए आया था यहाँ पे कॉस सी आया है, और जो वहाँ पे साइन, यहाँ पे साइन सी आया है वहां पे क्या आया था कॉस सी की वैल्यू, कॉस ए की वैल्यू रूट में थ्री बाई टू आया था, मीन्स जस्ट अपोजिट आया था। ओके, अब आपको करना क्या है, ऐड करना है। तो फर्स्ट में क्या आपको ऐड करना था, sine A cos C multiply करना है, फिर प्लस करना है क्या, cos A sine C. Sine A, sine A आपका क्या आया था, वन बाई टू आया था, वन बाई टू। अब आपका कॉस सी क्या आया था, one by two plus cos A क्या आया था, कॉस ए आया था रूट में three by two, sine C क्या आया रूट में थ्री बाई टू। अब यहाँ पे देखा जाए इक्वल ही आया, तो ऊपर मल्टीप्लाई में क्या होता है, नीचे नीचे मल्टीप्लाई, ऊपर ऊपर multiply, one one one, two two four, plus ये टू टू नीचे फोर हो गया, ऊपर रूट में थ्री इंटू रूट में थ्री, जब अंडर रूट में थ्री इंटू अंडर रूट में थ्री रहता है तो जब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा। अब यहाँ पे देखा जाए नीचे दोनों सेम है, डिनोमिनेटर में ये न्यूम ऊपर वाला जो है वो न्यूमरेटर होता है, नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है, मीन्स ये अंश होता है और ये हर होता है। तो हर हर को ऐड की, हर हर अगर सेम है तो हम लोग लिख लेंगे सेम ही फोर, अगर डिफरेंट है तो एलसीएम लेकर के निकाल लेते हैं, जैसा कि हम लोग जानते हैं। यहाँ पे फोर फोर है तो यहाँ पे फोर लिख दिए, यहाँ पे जब नीचे सेम रहेगा तो ऊपर जो है डायरेक्ट हम लोग ऐड कर लेंगे। क्या हुआ, थ्री प्लस वन फोर आया, फोर फोर वन, इस फोर को इस फोर से कैंसिल कर देंगे, कितना आएगा, वन आएगा आएगा। अब यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे, क्या करेंगे, अब यहाँ पे सेकंड वाला क्वेश्चन लगाएंगे क्योंकि ये तो आपका सॉल्व हो गया है ना, क्लियर हुआ। तो आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। अब हम लोग सेकंड करते हैं, cos A cos C minus sine A, sine C cos A कितना आया था, रूट में three by two, cos A आया था इतना, कॉस सी कितना आया था, वन बाई टू आया था, माइनस साइन ए कितना आया था, वन बाई टू आया था, साइन सी कितना आया था, वही रूट में थ्री बाई टू। अब नीचे नीचे मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा टू, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा वन में रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे रूट थ्री आएगा, माइनस यहाँ पे टू टू कितना आएगा, फोर आएगा, हम टू लिखे हैं, ऐड करने लगे हैं, है ना। तो यहाँ पे कितना आएगा, रूट थ्री, है ना कि यूज कुछ ज्यादा ही करते हैं, सॉरी। अब यहाँ पे टू इंटू टू कितना आएगा, फोर आएगा। अब यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे माइनस है, यहाँ पे प्लस था तो हम लोग इन दोनों को ऐड किए। अब यहाँ पे एलसीएम दोनों सेम है, फोर आया। अब यहाँ पे देखा जाए एक तरीका ये है कि एलसीएम ले, फिर यहाँ पे देखें दोनों सेम है तो यहाँ पे रूट में थ्री माइनस रूट में थ्री, आपका जब ऊपर जीरो रहता है नीचे कुछ भी रहता है तो आंसर आपका जीरो आता है। और यहाँ से भी एक तरीका और था कि हम लोग यहाँ से डायरेक्ट कर सकते थे, क्या यहाँ पे प्लस रूट में थ्री बाई फोर है और यहाँ पे माइनस रूट में थ्री बाई फोर है, दूसरे से कैंसिल होकर के आंसर जीरो आ जाएगा। क्लियर? लेकिन आप लोग ऐसे करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Okay, thank you guys, bye bye. अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और आपको कोई भी क्वेश्चन ना आए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बताइए।